हां तो इस class में क्या पढढ रहे हैं इस class में हम पढ़ रहे हैं कि School of Managment thought ही management रहे हैं कैसे कैसे आपका developed हुआ है this के बारे हम पढ़ आपके पास ऐसे से हम unters सबस entreprises पर यह डियर कर दिया पहला नश collective अम्रियर विफोर 19 lid eh pre classical वैसे तीन होते हैं classical neo classical and the modern किसमे क्या आता वो भी देखेंगे, प्री क्लासिकल का मतलब क्या होता है, क्लासिकल से भी पहले क्या क्या डवलब हुआ, क्लासिकल में में जो आप पढ़ते हो, वहां से स्टार्ट मानते हो, नियो क्लासिकल और क्लासिकल का टाइम है 1900 से पहले, क्लासिकल का टाइम है 1900 से 1930 त के लिए हो गया कुछी का भाई है प्री क्लासिकल में आपका आया पर्सोनल मेनेजमेंट रोबर्ट ओवन का कंट्रिबूशन आता है ठीक है टाउने का प्लैन आता है इसके अलावा चाल्स बेवेज आता है तो यह कोई ज्यादा इंपोर्टेंट है नहीं रोबर्ट ओवन च मेने जिर तुर। रहेिजिए 30 साल अगले आपके क्या चलेंगे धर क्लासिकल में सबसे पहले आप का आया क्या दीमेंट जो गोर्मेंट में आपके कोई ना क्ट ga कोई इसने डव़ी का अब आई बूरो कैसी डव्लप आप अपरोच नै ना इन Хdesourd में और किसने दी मैक्स वेबर में मैक्स वेबर ने इसको डवलप किया पहली चीज़ क्या काईज ने अब आप देखिए भीयो कैसी में क्या होता है कि पद के साथ रिलेशन्शिप होता है पोजिशन के साथ परसन के साथ कोई रिलेशन्शिप नहीं दूसरे चीज क्या है सब कुछ रूल्स के अकोडिंग चलेगा तो मेनली जो आपका यह जो विरोक्राटिक अप्रोच है यह जो मैक्स वेबर ने दी दो चीजों पर चलती है क्या सिस्टम अप रूल रूल पर चले लीषनिशिप के साथ रिलेशन्शिप है आदमे के साथ कुछ रिलेशन्शिप होनेगी sous k Haut रोई कि कुछ इस害 प्च्चिछ साल का इस ओफिसर हो सकता है और उसके नीचे कोई PN हो सकता है जिसकी एज 55 एर हो जिसकी बात मानेगा कुण किसकी बात मानेगा आए इस ओफिशर की मानेगा क्योंकि पद है उसके पाफ बैसके इसकी एज चेह कितनी हो जाए ठीक बात है यह तो मतलब क्या हुआ रिलेशन्शिप को कौनची होगी ऐसे सकती अंडूरी दिखा मेरेगा आपको फॉर्मल के साथ क्या मिलेगा इंपर्शनल यह फिर आपको मिलेगा informal का मतलब फॉर्मल क teve बात सक्ति है आप अपने लेवल पर बात करें तो आपनी क्या बात की यहां पर सब को सिस्टम आप रूल की चलेगा और आपके रिलेसिंसी पहुंची रहेगी फॉर्मल रिलेसिंसी ठीक है यहां तक के लिए आपको दूसरी चीज आई आपकी स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे इस रोल को और रिलेसिंसेप आपको फॉलो करेंगे आप किसके लिए एफिशेंसी और एफेक्टिवनेस के लिए असे यह दो बड़ रहेगे इनका मिनिंग क्या होता है एफिशेंसी और एफेक्टिवनेस ठीक है इसका मिनिंग बताओ क्या हो उसके बाद आई आपका क्या क्या फीचर से इसकी देख अभी आपने का कि administrative classes होते हैं कौन class one officer होंगे कौन class two officers होंगे और कौन किसकी बात मानेंगे कौन subordinate होंगे second one specialization होता है अब कोई किसी में policy formulation में specialized है कोई किसी चीज में है तो specialization होता है तीसरा आपका hierarchy होती है कि कौन top level पी होगा कौन इसके नीचे managers काम करेंगे और कौन किसकी बात को follow करेंगे system of rules अभी जो आपने पढ़ा ठीक है official rules होते हैं उसके अलावा आपका क्या है सारा जो relationship होता है impersonal होता है relationship क्योंसा होगा आपका impersonal relationship होता है trained employee होंगे सारे के सारे मतलब उनकी training होती ही प्रॉपर्टरी के सारो official record होगे सबसे बड़ी इसकी limitations एक ही है red tapism red tapism आपने सुना होगा लाल फिता शाही उन्हें तो सरकारी फाइल देगा ना पहले लाल कलर में होती थी ring color में और उनको ऐसी बंद करके file को और उसको ऐसी करके ऐसे वह लाल फिता लाल फिता होता है उसको ऐसे लगा देते थी है प्रोपर तरीके से और गूमें की आई तो सबसे बड़ी limitation क्यों किसमें बहूत सारा time लग ciao ठीक है तो यह क्या थी विरुक्राटिक विरुक्राटिक एमर क्या समझें मैक्स वैपर ने दी नाइंटीन हेंडर में दी सिस्टम अफ रूल और दूसरा आपने क्या पड़ा फॉर्मर रिलेशन्सिप इसके बेसिज पर चलती है और इसकी सबसे बड़ी जो लिमिटेशन हो क दूसरी आजाब कि किसके है एडमिनिस्टेटिव प्रोग्स एडमिनिस्टेटिव किसने दिया है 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 henry फ्योल है henry फ्योल का का च्वोदा तो प्रिंसिपल दिया है जो आध हम पड़ेंगे छे आपके दिया है फांच फंक्सिंस दिया है व्योंपर देखा आपने planning organizing coordinating commanding and controlling past function is planning organizing commanding coordinating commanding and control past याज रखने आपने ठीक है और छे activity छे activity कौन सी है छे activity दीशने सबसे पहले financial managerial accounting commercial चार्थ अपनी होगी ठीक है security technical होगी ना संद्रिजर financial manager accounting commercial technical security बस छे याद रख लेंगे ठीक है छे activity पांस function चोधा principle यह काम इसने दिया है 14 principles में फर्स्ट प्रिंसिपल आप काता है division of work division of work क्या काता है कि आपको किसी भी manager को किसी organization में एक किसी भी particular task है different spare बना दो पार्ट बना दो और हर एक पार्ट के लिए एक person appoint कर दो यह group of person appoint कर दो उन गुरूप का काम है उस person काम है वो काम बार-बार करना वो हर बार वही काम करें आप एक जामपल जैसे किसी भी आपको sheet fit करनी है किसी को कहा कि आपको यह करना किसी को का काम करना है तो इस तरीके से डिवाइड करना है तो ऐसे वो लगातार काम करते रहेंगे तो क्या हो जाएंगे दूसरा आता है discipline आप प्रोपर discipline से काम करें मतलब वैल आपकी टाइमिंग होना चाहिए उस टाइमिंग परका काम स्टार्ट हो जाए पूरे तरीके से काम करो तो उसको क्या बोलते हैं discipline में आपका काम हो रहा है तीसरा आया आपके पास कोई भी काम दिया गया है जिसको बोलते है responsibility जैसे आपको घरवाले कहा दे कि आपको जयारफ करना है इस बारी करना है या आपका मन कह रहा है कि आपको जयारफ करना है या अपको प्रोफेशर लगने है लेकिन आपने अपको अथरुटी नहीं दिया आपने आपको इस तरीके से आपकी पास यह अथरोटी ने कि आप उसको रिमूव कर पाई तो आपका काम हो गए नहीं है जहांसे सुनना मैंने क्या क्या आप मैंने आप में बता दी शारी बते मैंने कहा कि आपने आपको रिमूप करना शिष्टर प्रोफेशर लगना जल्दी चल्दी पीछड करना है यह सब चीज आप ने कर लिए लेकिन आपने अपने आपको अथराइज नहीं किया कि अगर कोई भी अब मेरे को डिस्टरबेंस करेगा डिस्टरबेंस होंगी मैं किसी चीज से तो मों इसको सेपरेट कर लो तो आपका काम नहीं होगा यानि कोई भी काम करना थे उसके लिए ठीड रसमसीबिट्र शा साथ चली ठीक है यह कहता है कि कोई रसमसीबिट्र कि सी को दी गई है तो अथरी भी प्रोफर दी जाने चाहिए ठीक है नेक्स्ट आया आपका यूनिटी ओव कमाड्ड का क्या मत का मतलब है एक person को एक time में एक एक ओर में ला चुछा चाहिए तो कि आप के पाशिये प्रोब्लम किया है इधर आप पी मुंपी इगे पापा है और आप यह यह तब मुंपी ने कहा धिया खाना बना लो अपरने समान लेदो किस की बात को प्रटी दे चलो आपने पापा की बात को प्रषिंत लग गया एक गंटो लग ग्या और मम्मी आप इसए माल लFr l Lamb आपको बता रहा हूं मैं आपूनों और पर है तो आप क्या आया मम्मी आप आतिया मैं आपका ना पहले भूंड बना की अगई कही I किसकी बात को प्रायटीइ दे होगी न होगी फिर क्या होगी मेरी बात नहीं मनने बश्के मेरी बात नहीं नहीं दे lets लुदू में और फोनागा थी एक टायम में यह कमांड मिली आपके मांड में elevate किसकी बाद को प्रएटे दे इसकी बात माली तो इसकी माली तो इसकी माली एक राइट दिस्प्यूट्स तो कई ऊणा यह ना पर आपका क्या होगा कई लेकर जाएगा से तो unity of Edition command मतलब होता है एक ही command मिलने जाएं एक टाइम पर एक बात आई unity of direction direction का मतलब क्या होता है कोई काम दिशे की बस ड्राइवर है आपके पास बस ड्राइवर आपको ना कहीं बहाँ जाना था गूमने के लिए आपने ऐसे कहले राजिस्तान में जैसल में जाना आपने जैसल में जब आप गए तो ड्राइवर को दो बंदें इंस्ट्रक्ट कर रहे एक टाइम पर यह रोड ठीक रहेगा क्या प्रोब्लम आएगी किसकी बहात माने, वहाँ प्रोब्लम है लेकिन यहाँ पर क्या प्लैन आगया प्लैन का पहुंचना है और महा पहुंचने के लिए उस प्लैन को बास द प्लैन को कोण कोडिनेट करेगा कहा किस हो ठेल प्तल पे आपको डाहन कोली रोक नहीं है कहाँ पर खाना-खाना यह सारे iç Mackay अगर एक ही head रहेगा एक plan का तो वह efficiently काम करेगा मतलब वह plan उसकी according चलना चाहिए one plan one head related with the unity of direction and one command from one boss is related with the ठीक है boss word आते ही आपका command आगया boss तो command ही देगा direction का मतलब plan को direction दी जाती है तो वह आप क्या जाएगी unity of direction unity of direction अगर आपके ठीक है direction ठीक है मिला तो इसी क्या बनेगा team spirit और team spirit को क्या बोलते है aspd corpse जो आपका 14 नंबर का principle बनता है सहयोग की बाहुना वाला यह वाला यह इसी का extension aspd corpse इसका मतलब क्या है कि unity of direction का question क्या unity of direction का extension क्या है aspd corpse first thing इसका मतलब क्या है जब आपका direction ठीक है unity of direction ठीक तरीके से है तो आपका क्या होगा cooperation बनेगा team spirit ठीक होगी बात तो यह आई आई आपकी interest का मतलब क्या है कि आपका अपना hit हो कोई काम करने में आपका benefit हो एक हो पूरी public benefit पूरी organization का तो आपको priority किसको दी जानी चाहिए एक manager को किसके priority देनी चाहिए खुद की या सब की general interest की तो यह क्या कहता है priority देनी चाहिए general interest की जो भी जिसका जो काम है उसके लिए proper remuneration आपको salary देनी चाहिए ठीक है centralization centralization का क्या मतलब है Centralization means कि जितनी भी power है कि decensulated सारी अपने पास रखना it is called centralization decentralization distribution distribute कर देते हो आप अपनी power authority to other subordinate में तो यह हुआ decentralization यह ना तो centralization को support करता फेओल ना decentralization को यह किसको करता है effective centralization इसका मतलब क्या है जो key decisions की power वो खुद रख लो बाकि daily routine के काम है वो आप अपने subordinate को देते हो तो यह का है आपका centralization की concept उसके बाद है scalar chain scalar chain का मतलब क्या है कि अब मालोगी आपको ग्राफ दिखाई दे रहा है कि यहां पर टी person यह जड है यह यह एक्स परशन है जो सभी का वोस है सी ओ मालो और यह a, b, d अब यहां से कोई information t को आनी है तो यह नहीं कि direct contact कर लेगा कैसे आएगा b से a को a से x को x से y को y को z को और z से t को इस प्रोसेस से होते भी आईगे फ्योलने का इसको strictly follow करो को strictly मतलब इसको कभी भी break नहीं होनी चाहिए लेकिन क्या होता है emergency में same level के यह जड और b, y और a, t और c दोनों एक दूसे को इसके साथ communicate कर सकते है जिसको बोला गया गैंक यह exceptional है फ्योल ने इसको allowed नहीं किया एकसेप्शनल क्रम आ गई है क्या आया एकसेप्शनल क्या है कि आपका यह जो फ्योल की है ना इसको must follow करना चाहिए यह ब्रेक नहीं होनी चाहिए यह तो एकसेप्शनल है अब एकसेप्शनल है अब एकसेप्शनल में आये ना अकर फ्योल का नाम वड आ जाए तो यह नहीं allowed नहीं है सुननो मैंने क्या कहा है फ्योल की अकोर्डिंग क्या है देखो फ्योल नहीं यह कह रखा है कि must follow this order by फ्योल फ्योल नहीं क्या कहा है इसको पूरा आपको फ्योल करना है ठीक है उसके बाद क्या है आपका order order में क्या है आपके पास order का मतलब होता है हर एक चीज की एक प्लेश है और उस प्लेश उस प्लेश पर ही वह चीज होनी चीज़ए जब वुक्स कांपि लेगी लाइब्रेरी में लाइब्रेरी जाते है आप बुक्स के लिए खाना खाने होटेल में या रेस्टोरेंट में इसी तरह के से जाते हो न आपके गर में कहा होता है स्माज़ो BATKO क्या चाहता है की हर एक चीज की एक PLACE है वो उस PLACE फर होगा तो यह ठीक होगा यह कहता है right man should be a right place यह देखो हर आदमी का एक PLACE वो उसी PLACE पर और दरभ ना चाहिए प्रेक्जामपल मालो आप योगे हो किसके असिस्टन प्रॉफिसर बनने के और आप नहीं लगे घलत बात है मतलब जब पोजिशन जिस पोजिशन के लिए आप लायक हो वह पोजिशन आपको मिलें बहुत सारे ministers ऐसे होते हैं जो उसके लाय कर नहीं होते हैं लेकर वो इस post पर होते हैं फिर क्या होते है ऐसी decision लेते हैं बात समझ नहीं मेरी मैंने क्या कहा right meant should be at right place और दूसरा कहता है place for everything हर एक के लिए place होता है और everything should be in its place वो अपने place पर होने चाहिए वो क्या होगी आपकी यह आपकी क्या होई order order का मतलब का भी भी आप उससे मत समझ लेना कि किसी ने वह वाला order दिया है आदेश दिया ऐसे नहीं है यह order का मतलब है order systematic arrangement systematic arrangement of things and people इतना सी बात समझ लो ठीक है arrangement of things and people ठीक है लास्ट आया equity equity का मतलब all are equal सारे employee जैसे आप किसी साथ बेजबाव मत करो ठीक है उसके बाद आया stability of personal stability of personal का क्या मतलब होता है stability of personal का मतलब है कि अगर आपने एक बार किसी को recruit कर लिया है तो आपके साथ लंबे समय तक बना रहे लंबे समय तक बना रहे क्यों क्योंकि आपको जब उसकी appointment की गई है तो बहुत सारा आपका expenses लगा है उस expenses को recover करने के लिए बार-बार आप अगर expenses करोगे तो आपके expenses का level increase होगा recover करने के लिए growth के लिए आपको एक person को लगाता है appointment मतलब उसकी लंबी समय तक appointment होनी चाहिए क्योंकि आपने उसको काम सिखा दिया वो समझ गया वो change करेगा तो कहने कही नुक्षान होगा initiative initiative का मतलब है आप 4 बे hops cooperation team split आप में टीम भावना होने चैसे आप च्यार बैठे आप च्यार हो क्या कर रहे हो एक दूसरे को cooperate करो ना कि competition करो fair competition with cooperation दो चीज़े समझा फरक cooperation भी करो लेकिन fair competition के सब तो यह क्या दिये 14 principle दिये किसने henry फियो ठीक है आया समझ में